A very good morning to all. Myself Ajay Singh Solanki, faculty social science Resonance. आज हम चालू करेंगे क्लास टेंथ का चैप्टर POLITICAL PARTIES। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है जो कि हम आज चालू करने वाले हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। The name of the chapter is POLITICAL PARTIES। जब हम अब यहाँ पे बात करते हैं तो बात किस चीज़ की हो रही है? POLITICAL PARTIES की। अब यहाँ पर दो वर्ड से ये मिलकर के बना है, पॉलिटिकल एंड पार्टीज। आज हम बात करें तो हमारे इंडिया के अंदर अभी जैसे मैं करंट की बात करूँ तो उत्तर प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं, उत्तराखंड में चुनाव आने वाले हैं। अब उन इलेक्शंस के अंदर बेसिकली POLITICAL PARTIES ही जो हैं जो कंटेस्ट कर रही हैं चुनावों के अंदर। हम क्या करते हैं, हमारे मदर फादर क्या करते हैं, हमारे फैमिली मेंबर्स क्या करते हैं, वोट डाल करके आते हैं। कुछ लोग लीडर्स भी होते हैं, कुछ लोग पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता भी होते हैं जो अलग-अलग जाकर के पार्टीज की पॉलिसीज को प्रोपोगेट करते हैं, उनको लोगों के बीच में फैलाने का काम करते हैं, समझाने का काम करते हैं। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये, जिसके अंदर अपन वो कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं जो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत प्रैक्टिकल है और हमारे पाँच साल में देखते ही रहते हैं। कभी आपका, अ, लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं, कभी विधानसभा के हो रहे हैं, कभी आपका म्यूनिसिपैलिटी के हो रहे हैं, कभी लोकल लेवल पे देखें तो वार्ड के चुनाव हो रहे हैं, आ, ग्राम पंचायत के हो रहे हैं, ग्राम सभा, इन सब चीज़ों के अंदर हमें कहीं ना कहीं इलेक्शंस देखने को मिलते ही हैं। तो चालू करते हैं। POLITICAL PARTIES का मीनिंग क्या है? A political party is a group of people who come together to contest election. तो अपन एक एक करके समझेंगे बहुत आराम से। पॉलिटिकल पार्टी का मतलब क्या है बेटा? ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों का समूह जो कि साथ में आते हैं क्या करने के लिए? कंटेस्ट इलेक्शन। तो यहीं पर याद करते हुए चलेंगे अपन। POLITICAL PARTIES क्या है? ग्रुप ऑफ पीपल किस लिए आते हैं आपका? Who come together to contest election and hold power in the government. अच्छा, ग्रुप ऑफ पीपल जो कि साथ में आए किस चीज के लिए? इलेक्शन लड़ने के लिए। अगर जीत गए, अगर जीत गए तो क्या करेंगे भाई? आपका गवर्नमेंट के अंदर पावर को गेन करेंगे, सरकार बनाएँगे। They agree on some policies and programs for promoting national interest. Since there can be different views on what is good for all, parties try to persuade people why their policies are better than the others. अब और बात कर लेते हैं अपन यहाँ पे। जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी, आ, फॉर्म होती है, भले वो स्टेट हो, नेशनल हो, अनऑर्गेनाइज्ड हो, उसके कुछ ना कुछ एक, आ, एजेंडाज रहते हैं कि हमें कैसे डेवलपमेंट करना है, कैसे, आ, हमारी पॉलिसीज को लोगों तक लेकर के जाना है। ठीक है, और सिंपल भाषा में बात करूं मैं तो जब चुनाव आते हैं तो उससे पहले आपने देखा होगा इलेक्शन मैनिफेस्टो आता है।
चुनावी घोषणा पत्र जिसमें पॉलिटिकल पार्टी अपने वादे बताती है कि हम क्या-क्या विकास कार्य करवाएँगे अगर हम चुनाव जीत जाते हैं, तो ये सब इसके अंदर बता रखा है। They seek to implement this policies by winning popular support through elections. ठीक है, अब जैसे अपन पंजाब में चुनाव आने वाले हैं तो वहां पर आपका शिरोमणि अकाली दल की बात कर लें, आम आदमी पार्टी की बात कर लें, आपका कांग्रेस तो है ही, बीजेपी है, तो इन सब के बीच में एक अच्छा खासा हम कह सकते हैं, अ, इलेक्शन को लेकर के माहौल बना हुआ है, इलेक्शन के अंदर माहौल बना हुआ है कि कौन सी पार्टी आगे जीतेगी, किसकी सरकार बनेगी। ठीक है, अब हर पार्टी, अकाली दल, आपका, अ, कांग्रेस, आपका बीजेपी, आम आदमी पार्टी, सब अपने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है कि हमें वहां पे सरकार बनानी है। अपने अपने तरीके से लोगों के बीच में जा रहे हैं, लोगों की बात सुन रहे हैं, उनकी क्या समस्या है, अपनी पॉलिसी समझा रहे हैं कि अगर अपन, हम अगर चुनाव जीत गए तो कोई कह रहा है कि हम बिजली इतनी यूनिट तक माफ़ कर देंगे, कोई कह रहा है पानी इतना हम माफ़ कर देंगे, कोई कह रहा है हम यहाँ पर कॉलेज खुलवाएंगे, कोई कह रहा है हम यहाँ पर अस्पताल बनवाएंगे। अपने अपने तरीके से लोगों तक बातों को लेकर के जाया जा रहा है। अब पहला सवाल जो बनता है पेपर में वो क्या है आपका, what do you mean by political party. दूसरा सवाल जो बनता है आपका पेपर में वो क्या है, कंपोनेंट क्या होते हैं पॉलिटिकल पार्टी के। तो सबसे पहले लीडर, जैसे कि आपका बीजेपी की बात करें तो नरेंद्र मोदी इस समय आ, एक ऐसा फेस है जो कि बीजेपी के लीडर के अंदर है, कैटेगरी के अंदर अपन डालें तो बच्चा बच्चा जानता है, बड़ों को तो छोड़ो, छोटा बच्चा भी आज अगर उनसे पूछे मोदी जी कौन है, वो बता देंगे कि ये आपके इस पार्टी के लीडर हैं। फिर आपके एक्टिव मेंबर, <clears throat> यहीं पर अपन बात करें तो भले बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी पार्टी हो, एक्स वाई जेड, क्योंकि चैप्टर प्रैक्टिकल है तो मैं नाम लेकर के यहाँ पे समझा रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल कनेक्शन मिल जाए उस चीज़ का और समझ में आ जाए। हम बीजेपी की बात करें तो यहाँ पर आपके पार्टी के अंदर ही कई सारे पद होते हैं, जिला अध्यक्ष हो गया, आपका स्टेट प्रेसिडेंट हो गया, अलग-अलग इनके IT cell है उसके अंदर मेंबर्स रहेंगे आपका। इसके अलावा जो अलग-अलग स्कीम्स गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई हैं उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए आ, सेल्स बने हुए हैं, ठीक है, यूथ विंग अलग रहता है आपका। तो इन सब के अंदर जो मेंबर्स जिनको पद दिया हुआ है, जिनको रेस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं, वो क्या है, एक्टिव मेंबर। भाई ये काम करेंगे, पार्टी की गतिविधियां, पार्टी की पॉलिसीज, पार्टी की बातों को लोगों तक लेकर के जाना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पार्टी तक जोड़ना है, नए मेंबर्स बनाने हैं, पार्टी की बात, पार्टी की टाइम टाइम पर जो भी मीटिंग्स वगैरह उन्हें अटेंड करनी है। तो they are the active members, they are participating in the activities that are conducted by the political party, ठीक है। और तीसरी जो श्रेणी आती है, तीसरी कैटेगरी आती है बेटा, वो है द फॉलोअर्स। ये हम लोग हैं, हम लोग क्या है, किसी एक पार्टी के फॉलोअर हैं और टाइम टू टाइम हम क्या करते हैं, वोट डाल करके आ जाते हैं। इसके अलावा घर पर चर्चा चलती रहती है, चाय पे चर्चा, तो वहां पर अपनी बात रख देते हैं कि भाई हमारे हिसाब से ये होना चाहिए, हमारे हिसाब से वो होना चाहिए।
यहाँ पर आपने कभी किसी चाय की थड़ी पे देखा हो तो वहाँ पर आपका आ, सुना होगा आपने किसकी सरकार बन रही है तो बैठे बैठे वहीं पे तय कर देते हैं कौन अगली बार मुख्यमंत्री बनेगा, किसकी सरकार आने वाली है। तो हम क्या है, मेंबर्स जिनका मेन काम क्या है, वोट डाल के आना हर पाँच साल में। अच्छा सर ऐसा क्यों? क्योंकि हम अपना अपना काम कर रहे हैं। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ रेजोनेंस के अंदर, तो मैं एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर रहा हूँ किसी पार्टी में। हाँ, मैं अपना जो मेरा मत है, जो मेरे व्यूज हैं वो जरूर रख सकता हूँ, उसके लिए कोई मना नहीं कर रहा मुझे, ठीक है। But actively I can not participate because I am doing my job, मुझे यहाँ पर अपनी सर्विसेज देनी है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बेटा दो सवाल अपन ने अभी तक इस चैप्टर से केवल इतने पार्ट से समझ लिए जो पेपर में आते हैं। What do you mean by political party, what are the components of political party. अब आगे बढ़ेंगे अपन इसके। अब functions of the political party बहुत क्लियरली और बहुत सिंपली अपन इसको यहाँ पर समझेंगे, ठीक है ना। पहली बात, अगर कोई पार्टी बन रही है तो या तो वो जीतेगी या वो हार जाएगी। इतना तो समझ में आ गया आपको। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन लड़ रही है तो या तो वो जीतेगी या हार जाएगी। अच्छा, जीतेगी तो क्या करेगी और हार जाएगी तो क्या करेगी, ठीक है। तो आइए देखते हैं। अगर कोई पार्टी जीत जाएगी, ठीक है, इलेक्शन लड़ेगी, जीत जाएगी, तो वो सबसे पहले क्या करेगी, आपका हम्म, अपन कह सकते हैं पॉलिसीज को डिक्लेयर करेगी। अपन पहला ये वाला पार्ट ले लेते हैं क्योंकि अपन इसको एक अलग तरीके से समझते हुए चल रहे हैं, ठीक है। अगर कोई जीत गई तो पॉलिसीज वगैरह डिक्लेयर करेगी, ठीक है, कि हमें क्या अगले पाँच साल के लिए हमारे क्या विचारधारा है, हमें कैसे डेवलपमेंट करना है। जनरली इलेक्शन मैनिफेस्टो में वो बात आई जाती है। फिर उसके बाद पार्टी अगर जीत गई है तो वो कानून बनाएगी, जैसे कि आपने देखा कि एनडीए गवर्नमेंट ने आपका national education national education policy हो गया, इसके अलावा आर्टिकल 370 इन सब चीज़ों को लेकर के आए, ठीक है। इसके अलावा क्या करेंगे, form and run the government, सरकार को चलाएँगे पाँच साल तक पूरा। तो आपके तीन काम यहाँ पे क्लियरली दिख रहे हैं कि अगर कोई पार्टी इलेक्शन के अंदर कंटेस्ट कर रही है तो या तो वो जीतेगी या हारेगी। अगर जीतेगी तो ये तीन काम आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहे हैं। और अगर हार जाती है तो वो अपोजिशन का रोल निभाएगी, अगर हार जाती है तो अपोजिशन का रोल निभाएगी, या फिर क्या करेगी, बोल्ड पब्लिक ओपिनियन। ये काम तो वैसे दोनों ही करते हैं, जो हार जाता है जो जीत जाता है। लोगों का आ, जो मन है, लोगों की जो एक अंदर विचारधारा है उसको अपनी विचारधारा से मिलाना। हो सकता है मैंने इस साल अच्छा काम नहीं किया हो, हो सकता है मैंने इस टेन्योर में अच्छा काम नहीं किया हो, बट लोगों की बातों को सुनोगे, उनकी समस्याओं को समझोगे, उनके बीच में रहोगे, ग्राउंड वर्क करोगे, तो हो सकता है अगली बार आपको चुनाव जिता दे जनता। जनता तो उसी को चुनाव जिताएगी जो उनके लिए काम कर रहा है, उनके लिए मेहनत कर रहा है, उनकी बात को, आवाज़ को ऊपर तक लेकर के जा रहा है। तभी तो ये एक बहुत, हम कहते हैं ना, डेमोक्रेसी का एक बहुत अच्छा फीचर है कि यहाँ पर कुछ फिक्स नहीं है कि किसकी सरकार बनेगी, कभी फिक्स नहीं रहता। ऐसा नहीं है कि एक ही पार्टी की सरकार लगातार बनती जा रही है, कभी किसकी बनती है सरकार, कभी किसकी बनती है, कभी कोई इंडिपेंडेंट ही जीत जाता है, निर्दलीय कैंडिडेट। कई बार अनएक्सपेक्टेड हो जाता है, हम जिसका सोचते नहीं वो सरकार बना लेता है, है ना। तो यही तो मजा है इस चैप्टर को पढ़ने का और डेमोक्रेसी का भी। तो मैंने बहुत सिंपल वे में बताया कि पार्टी सबसे पहले तो क्या करेगी, इलेक्शन लड़ेगी, इलेक्शन लड़ेगी तो वो जीतेगी, तो जीतेगी तो तीन काम करेगी और हारेगी तो दो काम करेगी। तो हमने बहुत बेटर वे में क्या कर लिया, आपका इसको समझ लिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपन। अब जरूरत क्या है, तो तीन सवाल बन गए बेटा आपके। पॉलिटिकल पार्टी का मीनिंग आपका एक यहाँ पे कंपोनेंट क्या होते हैं, और तीसरा फंक्शन। फंक्शंस क्या है, ये आता है पांच नंबर में। अच्छा चलो अच्छी बात है, पांच नंबर में आता है सर, आपने बता दिया। एक और यहाँ पे एनसीईआरटी में दे रखी है टर्म जो आपका मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, पार्टीशनशिप क्या होता है बेटा। पार्टीशनशिप, पार्टीशनशिप का मतलब क्या होता है, जब आप किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को लेकर के जो आपके अंदर एक विचार है, जो आपने एक अपना मन बना रखा है, बहुत स्ट्रांगली उसको आप फॉलो करते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं अपन, भाई परिवार के अंदर किसी एक पार्टी को सालों से वोट दिए चले आ रहे हैं, लगातार हर पाँच साल में उन्हीं को वोट देते हैं, तो एक थिंकिंग सी बन गई है कि हाँ भाई हमें तो इस पार्टी को ही वोट देना है। कई बार कहा जाता है ना कि ये तो वोट बैंक है, ये कम्युनिटी इस पार्टी का वोट बैंक है, ये तो इसी को वोट डालेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, किसी को भी खड़ा कर दो चुनाव में, इस पार्टी को इस कम्युनिटी के वोट मिल जाते हैं। कई बार ऐसा सुनने को मिलता है वोट बैंक है। हालांकि ऐसा हम मानते हैं कि सब इंडिपेंडेंट है अपना वोट देने के लिए, जिसको जो कैंडिडेट ठीक लगे उसको वोट दो, ऐसा हम, मैं यहाँ पे इस चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, है ना। बट ये टर्म दे रखी है तो अपन को ये जानना जरूरी है कि पार्टीशनशिप क्या होता है। जब आप किसी एक पार्टी को लेकर के आपका एक धारणा बनी हुई है मन में कि हम तो इसी के स्ट्रॉन्ग सपोर्टर हैं और इसी को फॉलो करेंगे आगे, तो एक ये एनसीईआरटी से आपका क्वेश्चन बन जाता है कई बार, जो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अब नीड क्या, नेसेसिटी क्या है, चौथा क्वेश्चन ये बन जाएगा नेसेसिटी का। आइए पढ़ लेते हैं क्या होता है।
The rise and growth of political parties directly linked to the emergence of representative democracy. ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्या होता है? जहाँ पर आपके प्रतिनिधि चुन करके जाते हैं। आपका लोकसभा का चुनाव हुआ, मेरी कोटा की कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैंने एक वोट दिया था, उनमें से एक व्यक्ति जीत करके आते हैं जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाएँगे, सांसद, जो कि लोकसभा में प्रतिनिधित्व करेंगे मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी का। मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर जो समस्या आएगी वो उस चीज़ को वहाँ पर उठाएँगे, सवाल रखेंगे कि यहाँ पर ये दिक्कत चल रही है और इसको हम कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, ठीक है, तो एक फीचर है। हम अच्छा सर ऐसा क्यों? क्योंकि इतनी बड़ी आबादी है हमारे देश की, सबसे पूछने जाएँगे तो पॉसिबल नहीं है, 130 करोड़ से ज़्यादा की जनता। तो हमने क्या कर रखा है, रिप्रेजेंटेटिव चुन रखे हैं जो आपकी बात ऊपर तक पहुँचा देते हैं। ठीक है, सभी लोग बाग अपनी बात रखने आएँगे, सबकी अपनी अपनी डिमांड रहेंगी, तो वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है हमारी कंट्री में, क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है। ये यहाँ पर आगे कंसेप्ट जो है समझा दिया गया है, जो मैंने अभी बताया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब how many party should we have, तो भाई मैं बहुत बेसिक सी बात करता हूँ, तीन तरह का पार्टी सिस्टम चलता है। पहला जो है आपका वो है वन पार्टी सिस्टम, जहाँ पर आपके पास चॉइस अवेलेबल नहीं है बेटा। ठीक है, आपके पास चॉइस अवेलेबल नहीं है, सिंगल पार्टी है और आपको उसी में वोट करना है। जैसे कि आपका चाइना में नॉर्थ कोरिया का यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है, क्यूबा का एग्जाम्पल आपको दे रखा है। ठीक है, अब यहाँ पर आप सोचो कि जब एक ही पार्टी है उसी को वोट देना है तो फिर क्या मतलब रह गया। ठीक है, उसी को वोट देना है तो हम बार बार उसी को पार्टी को जो कैंडिडेट खड़ा होगा उसको वोट देते रहेंगे, मतलब एक ही विचारधारा बार बार रिपीट होती रहेगी, बदलाव का कोई ज़्यादा हमें मौका यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। दूसरा बाय पार्टी है, जहाँ पर दो पार्टी रहेंगी। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा बहुत तो हमें ऑप्शन मिल रहा है कि अगर एक पार्टी अच्छे से काम नहीं कर रही तो दूसरे को अपन चूज कर लेते हैं। अच्छा, ये सब कहाँ पे चलता है आपका? यूएसए में और यूके में ऐसा देखने को मिलता है, जहाँ पर आपका क्या चलता है, बाय पार्टी सिस्टम चलता है। ठीक है, आगे मल्टी पार्टी सिस्टम की मैं जब बात करता हूँ तो मल्टी पार्टी सिस्टम के अंदर बेटा क्या है, इंडिया की बात हो रही है और यहाँ पर आपका बहुत सारी पार्टियाँ, आज अगर अपन बात करें तो 1200 से ज़्यादा पार्टीज इलेक्शन कमीशन के पास रजिस्टर्ड हैं। ये तो मैं एक अप्रॉक्स डेटा बता रहा हूँ आपको, अप्रॉक्स डेटा, इससे ज़्यादा ही होंगी। एक लमसम डेटा 1200 से ज़्यादा पार्टियाँ, जिसमें से सात तो क्या है, नेशनल हैं।
बाकी बहुत सारी रीजनल हैं, बाकी बहुत सारी अनरिकॉग्नाइज्ड कह लें या रजिस्टर्ड कह लें, ठीक है, जो पार्टीज़ हैं, जो हैं भारत के अंदर इस समय अस्तित्व में, बट वो ज़्यादातर किसी दूसरी पार्टीज़ को सपोर्ट कर देती हैं चुनाव आने के टाइम पे, ऐसा है, ठीक है। तो इंडिया की जब मैं बात कर रहा हूँ तो मल्टी पार्टी सिस्टम, भारत में अलग-अलग पार्टीज़ हैं नेशनल और रीजनल लेवल पे, जो कि चुनाव लड़ती हैं, जो कि चुनाव के अंदर पार्टिसिपेट करती हैं। तो एक सिंपल सा सवाल आता है आपका पेपर में, वह सिंगल पार्टी, मल्टी पार्टी या बाय पार्टी पे एग्जाम्पल पूछ लेते हैं, या तो कौन सी कंट्री में, या फिर तीनों का एक बेसिक सा डिफरेंस पूछ लेते हैं। तो बहुत सिंपल सा सवाल, बट है काम का, क्योंकि पेपर में आ चुका है। कौन सी बेटर है? मेरे हिसाब से तो भाई आपका मल्टी पार्टी बेटर है, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है क्या किस चीज का चूज करने का। अब नेशनल और रीजनल POLITICAL PARTIES क्या होती हैं भाई, चलो आइए देख लेते हैं। National and regional political parties, Jin parties का, अच्छा इनके बीच में डिफरेंस कई बार आता है तीन नंबर में, मैं बता दूँ पहले आपको, तीन नंबर का डिफरेंस आ चुका है पेपर में कई बार, difference between national and regional political parties, तो ये अपने को मॉड्यूल में दे भी रखा है, अपन आगे डिस्कस कर भी लेंगे। नेशनल पार्टी क्या होती है, जिसका आपका एक नेशनल इन्फ्लुएंस है ऑल ओवर कंट्री, उसका एक पूरा कैडर बना हुआ है, बेस बना हुआ है, ठीक है। नेशनल इंटरेस्ट पर ये POLITICAL PARTIES बात करती हैं, जबकि रीजनल पार्टीज रीजनल इश्यूज पे बात करेंगी। सर एग्जाम्पल देके समझाओ, आपका बीजेपी कांग्रेस एक नेशनल पार्टी है, ठीक है, आपका बहुजन समाज पार्टी बसपा की बात कर लो, या आरजेडी का एग्जाम्पल ले लो आप, चलो बीएसपी भी नहीं लेते अपन, आरजेडी ले लेते हैं, ठीक है, लालू यादव की जो पार्टी है वो रीजनल पार्टी है, ठीक है, शिवसेना रीजनल पार्टी है, तो जो अपना उनका रीजन है उस रीजन को डेवलप करने के लिए स्पेसिफिकली ज़्यादा फोकस्ड रहेंगे, rather than making policies for whole country. Aam Aadmi Party अभी रीजनल है, अभी नहीं बनी नेशनल पार्टी वो, तो वो अपने जो एरियाज जहाँ पर वो इलेक्शंस लड़ रही है उन जगहों के डेवलपमेंट के लिए, या जिस जगह पर उनकी सरकार है उस जगह के डेवलपमेंट पर ज़्यादा फोकस करेगी, rather than making policies that are for whole country, है ना। और देखते हैं भाई क्या है इसके अंदर, रीजनल पार्टीज के अंदर स्टेट्स के अंदर उनकी अच्छी खासी ऑटोनॉमी है, ठीक है। बिहार में आरजेडी, शिवसेना कहाँ पर, मुंबई में, पीडीपी कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में, एआईडीएमके किधर, साउथ के अंदर, ठीक है। जबकि नेशनल पार्टी जो है उनका क्या रहता है, आपका अलग-अलग स्टेट्स के अंदर उनकी एक अच्छी खासी सपोर्ट रहता है, सपोर्ट बेस रहता है, और रीजनल इंटरेस्ट को आ, परे रख करके वो आपका आगे बढ़ती हैं, सबको साथ लेकर के चल करके, ठीक है। क्योंकि जितनी बड़ी पार्टी है, जितने लोगों को साथ लेगी, जितने स्टेट्स में चुनाव लड़ेगी, उतना ही उनको डिफरेंसेस भी फेस करने पड़ेंगे और उनको ओवरकम करके आगे भी बढ़ना पड़ेगा।
ठीक है, अब जैसे कि सिंबल मिलता है पार्टीज को, बीजेपी का अपना सिंबल है, आईएनसी का अपना सिंबल है। बीजेपी का क्या है? कमल, आईएनसी का क्या है? हाथ का पंजा। ठीक है, तो कोई व्यक्ति अगर इस बीजेपी पार्टी से चुनाव लड़ रहा है तो ऑटोमेटिकली उसको सिंबल मिल जाएगा कमल, लोटस, है ना। अब नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज की जब मैं बात करता हूं बेटा यहाँ पे, तो सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है आपका एआईटीसी तृणमूल कांग्रेस। बट उससे पहले एक बात और दे रखी है नेशनल पार्टीज के बारे में कि जो पार्टी सिक्स परसेंट लोकसभा में वोट सिक्योर करती है, ठीक है, a party that secure at least six percent vote in Lok Sabha और assembly elections in four state and win at least four seat in Lok Sabha, तो four states and four seats कहाँ पे? लोकसभा के अंदर। तो दो कंडीशन दे रखी है, वो नेशनल पार्टी कहलाने के लायक है। तो लोकसभा में कितना आपको परसेंट वोट चाहिए? छह परसेंट, ठीक है, या फिर लोकसभा इलेक्शन या असेंबली इलेक्शंस। फिर क्या बोला है आपका, win at least four seats in the Lok Sabha. तो अगर 543 पे चुनाव हो रहा है तो उसमें से मिनिमम आप अगर फोर सीट जीत रहे हो और आप अगर सिक्स परसेंट आपका वोटिंग लेकर के आ रहे हैं, टोटल वोट पड़े उसमें सिक्स परसेंट आपके नाम पर पड़े हैं, पार्टी के नाम पर, तो आप एलिजिबल हो जाओगे नेशनल पार्टी में अप्लाई करने के लिए। बट फाइनल कौन करेगा इसको? आपका इलेक्शन कमीशन, ठीक है, अपन हाथ में नहीं रहता ये, इलेक्शन कमीशन जो रहता है वही क्या करेगा, डिसाइड करेगा कि हमें इसको नेशनल बनाना है या नहीं बनाना है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं AITC, all India Trinamool Congress की। तो यहाँ पर कौन है इसकी लीडर? ममता बनर्जी। ममता बनर्जी ने कब लॉन्च करी ये पार्टी? आपका फर्स्ट ऑफ जनवरी 1998। और किस आ, एजेंडा के साथ ये लेकर के आई पार्टी को आगे? सेकुलरिज्म एंड फेडरलिज्म, ठीक है। फेडरलिज्म आप पढ़ करके आ चुके हैं, सेकुलरिज्म आपको पता ही है that we will not favour any religion, सब धर्म हमारे लिए क्या रहेंगे, एक जैसे रहेंगे। This party has been power in West Bengal since 2011 and, one, and was recognized as national party in 2016. ठीक है, ये सवाल बन सकता है आपका पेपर में। It is also influential in Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura. तो आपका धीरे धीरे ये पार्टी क्या कर रही है, अब अपना स्कोप बढ़ा रही है। वेस्ट बंगाल से रह करके अब ये धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। अभी गोवा के अंदर चुनाव आने वाले हैं, वहां पर भी तृणमूल कांग्रेस क्या कर रही है, कोशिश कर रही है, हो सकता है जीत भी जाए।
ठीक है, अब अगर अपन 2019 की बात करें तो 2019 के अंदर तृणमूल कांग्रेस को कितने वोट मिले? 4.07 परसेंट वोट्स एंड 22 सीट इसने जीती थी making it the fourth largest party in the Lok Sabha. ठीक है तो एक अच्छा मतलब हम कह सकते हैं ग्रोथ मिली। और वेस्ट बंगाल के अंदर तो एक बहुत अच्छा ही इनका बेस है। अभी भी जो पिछले चुनाव हुए विधानसभा के, उसके अंदर वापस से जो है ममता बनर्जी वहाँ पर जीत गई और उन्होंने अपनी सरकार बना रखी है। अब नेक्स्ट पार्टी जो आएगी अपनी इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसको अपन अगली क्लास से कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, आज का सेशन जो यहीं पर मैं ओवर करता हूँ। Thank you.